साथियों नमस्कार, informative classes के यूट्यूब चैनल पर सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ptet fees refund 2023 को लेकर के। बहुत दिनों से स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर ptet fees refund का लिंक नहीं आ रहा है, लास्ट डेट क्या है। देखिए आज यहाँ पर एक बड़ी अपडेट आ चुकी है ptet fees refund को लेकर के। संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को जरूर ध्यान से देखिएगा। और ptet fees refund के लिए जो आवेदन आपको करना है वो समय रहते आवेदन कर दीजिएगा। ptet fees refund का जो लिंक है वो जारी हो चुका है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले तो ये दिखा देता हूँ कि लिंक जारी हुआ है या नहीं हुआ है, और उसके बाद में ये भी बताऊंगा कि आपको फॉर्म किस प्रकार से फिल करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले साथियों आपको गूगल ब्राउजर है वो ओपन कर लेना है। मैंने गूगल ब्राउजर ओपन कर रखा है और यहाँ पर देखिए ये जो लिंक है यहाँ पर हमारे पास में आ चुका है। गूगल ब्राउजर के अंदर आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर fees refund, ठीक है। ये बी ए बी एड और बी एस सी बी एड और बी एड टू ईयर सभी के लिए लिंक जारी हो चुका है। और अगर आप लोगों के पास में देखिए पाँच हज़ार रुपये की रसीद नहीं है या बाईस हज़ार रुपये की रसीद नहीं है तो आपके पास में दोनों को यहाँ पर आप रीप्रिंट कर सकते हैं, बाईस हज़ार रुपये की रसीद और पाँच हज़ार रुपये की। और इसके अलावा अगर कोई चीज़ आपको चाहिए जो आपके पास में नहीं है और वो आपकी रिजल्ट में थी, जैसे काउंसलिंग आईडी थी, तो वो अगर आपको जरूरत पड़ रही है तो आप लोग रिजल्ट निकाल करके काउंसलिंग आईडी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद में देखिए यहाँ पर जैसे हम अप्लाई करते हैं तो किस प्रकार का आगे ऑप्शन आता है यहाँ पर। तो अब देखिए यहाँ पर आपसे क्या-क्या जानकारी है वो मांगी गई है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो ऑप्शन आ रहा है सेलेक्ट का, इसकी बात करेंगे। इसमें देखिए रोल नंबर जरूरी है आपको, काउंसलिंग आईडी जरूरी है आपको, ठीक है। इसके बाद में नेम आपको जरूरी है, फादर्स नेम आपको यहाँ पर जरूरी है। देखिए काउंसलिंग आईडी है तो इसके आगे क्या है, स्टार नहीं लगाया गया है, तो इसकी आपको जरूरत नहीं है, आप इसको बिना भरे भी काम चला सकते हैं, लेकिन आपको काउंसलिंग आईडी भरनी है। इसके बाद में आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालनी है, डे, मंथ और ईयर। इसके बाद में यहाँ पर देखिए क्या है, सेलेक्ट कोर्स आपको यहाँ पर करना है। यहाँ पर आपका ptet 2023 एक ही ऑप्शन आ रहा है, यही आपको चूज करना है। और इसके बाद में आपको यहाँ पर डायरेक्ट लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए अभ्यर्थी कृपया ध्यान दें, roll number should be numeric and valid. Roll number है यहाँ पर आपको न्यूमेरिक डालने हैं जो आपके रोल नंबर थे। Candidate name and mother's name, देखिए मैंने आपको फादर्स नेम बता दिया, सॉरी मदर्स नेम है। Mother's name should be alphabet only, यानी आपको यहाँ पर नेम है वो अल्फाबेट में डालना है और आपको कैपिटल डाल देना है, ठीक है। इसके अंदर कोई भी आपको न्यूमेरिक कीवर्ड है वो नहीं डालना है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आप इस नंबर पे मेरे से संपर्क कर सकते हैं। इस नंबर पे मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। और जितने स्टूडेंट्स अप्लाई करवाना चाहते हैं मेरे से, वो सारे के सारे अपनी ये जो डिटेल मैंने आपको बताई है ये सारी डिटेल आप मेरे को भेजेंगे तो मैं आपका जो है fees refund ka form अप्लाई कर दूंगा। इसके अंदर आपके पास में बैंक पासबुक होना बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा आपके पास में जो चालान थे दोनों, वो भी आपके पास में होना ज़रूरी है और वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि आप लोग चालान है किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलेंगे अगले वीडियो में। आप अपना कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा है।